असलालेकुम दोस्तों मैं मौजूद हूँ इस वत चम्मू के उदंपूर शहर में जहांके इस साल का नौस्टेक सिंपोजियम 2022 और बेसिकली यह एक एग्जिबिशन है जिसमें डिफेंस का एक्विप्मेंट शोकेस किया जाता है और सबसे अची बात यह है दोस्तों कि इस सारा एक्विप्मेंट चाहे वो ड्रोन हो सर्वेलिन सिस्टम्स हो वेपन्स हो जियो लोकेशन ट्रैकर्स हो यह सारा कुछ मेंट इंडिया है मतलब कि यही की मैनिफेक्ट्टर्स ने बनाया है इस एक्विप्मेंट को क्योंकि इस साल जो हमारी डिफेंट मिनिस्ट्र्री इसने तै कि इस साल यही कोछ चाह रहा है कि शाइद बाहर से मतलब रश्या या अन्य कंट्री से डिफेंट का इक्विप्मेंट नहीं खरीदा जाएग बलकि PM Modi का जो सपना है आत्मनिर्बर भारत, Make in India, यह सपना इवन इफेंस की फील्ड में भी इसको पूरा किया जाएगा। इस शांदार एग्जिबिशन का आधास, मतलब इनाउगूरेशन किया वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, लेफटेनिन जेनरल पि.S. राजू ने और इसको और्गनाइस करने में सबसे बड़ा हाद रहा है आर्मी के नौदर्न कमांडर, लेफटेनिन जेनरल उपेंदृत प झालाइस, मतलब इन झालाइस, लेफ़ा इनन जेनर वेफ़ा कि और रहा स्थल्साफ में युईकरमी में सबसे घ्क झाल झाल सब्सक्राइब गूँटे गूँटे मेरी मुलाकात्वी जिन और कॉप्स के फॉर्मर जियोसी से मिस्टर पियस राजो इनका पुराना तालोग है जम्मू और कश्मीर से तो मैंने सोचा में इनको पूछ लो के वाट इस व्यूज अबाउट इस एक्जिबिशिन जिसमें इतने सारी गुट्मेंस शोकेश हुए हैं और शायद इंडिन आपी इनको प्रोक्यूर करने वारी हैं तो राजु साब आप हुमें बताईए कि इस सिनॉक्सियम का फाइदा क्या होगा पूरे इंडिया में और खास करके नहों इंटिश्मीर को है कि इसमास थाओं कि यह जो एकुपिंड इतने साथ कर रहे हैं कि इनोवेशन कर रहे हैं यह पुरा देश के लिए फादावान के क्यूंकि इंडिजिनेस प्रडक्शन के जो सिल्सिला है देश में चालों को चोटा है आप देख रहे हैं कि एक्सों पचाज से ज्यादा मैनिफाक्टर्स नाया है और 4G है, Air Force को भी है, Navy को भी है जो देखने आया है जो देखने आया है जो येकिन है कि इस उनने जो मैनिफाक्टर्स है वो चीज को शोकेस करने है जो हमको जोग है और हम जो भी देखने जो हमार एक सबता है और को मैं रहने के लिए एक काम रहने के लिए पढ़ जाए है और सर्थ ये गोर्मेंट ने बहुत स्यादे हजार करोड को 47,000 करोड का सैंक्शिंग किया है इन एक्विप्मेंट को प्रॉक्रण के लिए पर देखने के लिए और जीप के अलाबा एक अर्विप्मेंट के अलाबा एक अर्विप्मेंट के लिए प्रॉक्रण के लिए है और हम समझते हैं कि इसे हम सब को काईड़ा है थाक्यू तर झालाबा एक अर्विप्मेंट के लिएखने में लिए भागने के लिए याथमेंट के लिए हैं झाल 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 तो दोस्तों, North Tech Symposium 2022, तो इस साल धंपूर में है, तो इंते गूंदे, मैंने मुलाकात की, हमारे आर्मी नौधन कमांडर, घूर, Reality General, एंते गूरी तो, एंते गूषा से, सर, मेरी ब्लोग के आने करी बहुत बहुत शुक्रिया, सर, व्यूवर्स को इक चीज़, मैं आपको एक वार्मी सवाल चालते, इसके बाद में आप से सवाल करूगी, व्यूर्स को मैं बताना चाहते हूं कि यहां पर आपके बारे में जोभी मुझी रिखी मिली को है कि You're the most approachable Northern Army Commander ever. मतब आप हर किसी से बात करते हैं बहुत ही approachable हो. In fact, Militants को लेकि आपकी खियालात कुछ ऐसे हैं कि Your heart goes out to the parables. आप यह ऐसे बोला था. तो Can You highlight this? What is the secret behind you being so approachable? सबसे बड़ी बात ये है कि इंसान होना सबसे पहले ज़रूरी है जब आप इंसान हैं जब इंसानी विश्टे है तभी ये सोसाइटी बनेगी और सुसाइटी को तभी आप आगे मगा सकते हैं तो जब इंसानियत होगी, जब लोग आपस भी मिलेंगे, तो ये मिलिटेंसी ये टरिरिजम जिसको हम बोलते हूं, उसको भी हम उस डख से कम कर सकते हूं। जैसे पहले जब आपसे बात चीत होई थी, कि मेरा इरादा ये है, कि हाथ से तो पत्थर निकल गया, पर बहुत लोगों कि दिर में हो सकता है, अभी भी दिर में पत्थर होई। मेरी कोशिश ये है कि उस पत्थर को निकालके फूल में बढ़े। सर अभी आप इस सिंपोजियम की बारे में थोड़ा सा हमें बताईए कि इस से देश को और खासकर कि जम्मु कश्मीर को कुछ क्या फाइदा हो सकता है, और ये जो शांदार सिंपोजियम है, अलब इसका इसका आगास किया गया है। इस सबसे बड़ी चीज ये है कि अभी तक रफस सारी चीज़ें बाहर से इंपोर्ट कर देए। जब इंपोर्ट करते हैं उसको की परिशानिया आती है। सबसे पहली परिशानी ये आती है कि अजर उसको कुछ खराबी आ गई है, तो उसके लिए हमें मैंट पावर नहीं मिलता है ना, रिसोर्स मिलते ना, इस पेये पार्क्स मिलते ना, उसी परिकार से जब हमें उसको आगे उसकी टेक्नोलोजी बढ़ावा करना है, तो उसके बोला जाता है, नहीं जी आपने एक्विप्पेंट खरी दिया, तो होता क्या है, जो इसके कीमत होती है, एक तो होबढ़ जाती है, दूसरा जब मुझे सही समय पर चाहिए होता है, तो एक्विप्पेंट अदारत होता है, इन चीज़ों को मद्दे नजर अखते हुए में और कोशिश यही है इस सिंपोजियम की, कि हमें चोटे-चोटे एक्विप्मेंट बनाएं और सिस्टम इंटिगरेशन की करते हैं, थांक्यू सो मुझ सार, थांक्यू, हमारी बुर्वास ते चोटने के लिए, और मैं बता दूँ कि यहां पे जो भी लोगा हैं वो बहुत ह इंप्रेस्ट है कि हमारे देश में आत्म दिर्भर भारत में इस तरह की इस क्वानिटी का एक्विप्मेंट बन रहा है, और थांक्स तो यू जो यह शांदार जो आपने इसका आगास किया, इस शांदार सिंपोजियम का, उसकी वज़से आप देश भी यह देख सकता है कि यहां पर कितना टालेंट है मैनुफाक्टरिंग में, स्पेशली मैनुफाक्टरिंग और डिफेंस एक्विप्मेंट झालेंट झालेंट